नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आयुष्मान भव, मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. बात आज के जन्म पाए लोगों के पूरे वर्ष के हाल की, बात उसकी कि आपका पूरा साल कैसा बीतेगा, बेहतर कैसे किया जाए, ग्रहों के इशारे क्या कहते हैं। अगर आप बारह फरवरी को पैदा हुए हैं तो धनिष्ठा नक्षत्र का चंद्रमा आपके लिए कितना शुभ है, कितना सकारात्मक है। धनिष्ठा नक्षत्र आपको आज क्या कुछ निर्धारित कर दिया, पूरा वर्ष आपके लिए किस तरह से सौहार्दपूर्ण या विवादास्पद होगा, इसकी पूरी जानकारी इस कार्यक्रम में मिलती है। बोले तो वर्ष फल मिलता है। बात उसकी भी जो आज दाम्पत्य सूत्र में बंधे होंगे। जी हाँ, उनके लिए भी आज हमारे पास कुछ खास है जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है। तो सबसे पहले big hand to you both, आप दोनों को बहुत सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत मोहब्बत। चलिए शुरुआत आज के कार्यक्रम की करते हैं। सबसे पहले बताते हैं बारह फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए शिक्षा का स्तर क्या रहेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, मजबूती आएगी, इरादों में दृढ़ता आएगी। ये आपके लिए बहुत सकारात्मक, बहुत शुभ होगा। आपको बहुत कुछ शुभ मिलने वाला है। दिनांक बारह फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए खास तौर पर, बहुत खास तौर पर एक विशेष उपलब्धि मिलने वाली है। बोर्ड का एग्जाम बहुत अच्छे अंकों से उत्तीर्ण कर लेंगे, इसमें कहीं दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद कहीं एडमिशन के लिए प्रयास करेंगे तो जुलाई अगस्त अद्भुत है। अक्टूबर नवंबर कुछ हेल्थ इशू आएगा, लेकिन दिसंबर जनवरी बाहर जाकर के भी पढ़ने के अवसर मिलेंगे। दिनांक बारह फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए व्यापार, बिजनेस में मार्च जून परेशान करेगा। बिजनेस कुछ न कुछ रुकावट, परेशानी पैदा करने वाली है। व्यापार में घाटा हो सकता है। अगस्त अक्टूबर बेहतरीन रहेगा, हर प्रकार की शुभता मिलेगी, इसमें सकारात्मकता मिलेगी। अक्टूबर के बाद नवंबर और दिसंबर परेशानियों का अंत हो जाएगा और जनवरी आते आते व्यापार में एक अच्छे मुनाफे की तरफ बढ़ेंगे आप। दिनांक बारह फरवरी को जन्म पाए लोगों के लिए प्राइवेट सेक्टर में अगर जॉब कर रहे हैं तो पश्चिम और दक्षिण दिशा से बड़े ऑफर मार्च और मई में मिल जाएंगे। अप्रैल, जून और अगस्त, इसमें नौकरी में बहुत समस्याएं आएंगी, बहुत उठापटक, बॉस चेंज होगा जो आपके साथ बहुत गलत व्यवहार करेगा, शत्रु भाव कर लेगा, इस पर आपको ध्यान देना होगा। दिनांक बारह फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख अगस्त नवंबर और मकान का सुख दिसंबर जनवरी।
सितंबर अक्टूबर बहुत अच्छा चलेगा, इसमें परेशानी नहीं होगी। गवर्नमेंट सेक्टर, अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करते हैं और आप बारह फरवरी को पैदा हुए हैं तो लीजिए, होली आते आते एक दूसरे को बहुत अच्छे से आप लोग समझेंगे, शुभ सोचेंगे और लाभ के अवसर बनेंगे और प्रमोशन होगा। अप्रैल जून परेशान करेगा, ट्रांसफर हो सकता है। मई मकान का सुख, अगस्त मकान का सुख। वाहन के लिए मार्च और अक्टूबर बहुत अच्छा रहेगा, आप प्रयास करेंगे सफलता जरूर मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए अक्टूबर नवंबर विदेश भेजे जा सकते हैं या ऑफिस की तरफ से कहीं लंबी यात्रा पर भी जाने की संभावना बनती हुई दिखाई देती है। मैरिड लाइफ, ये मामला गड़बड़ है, यहाँ पर विच्छेदात्मक स्थिति दिखती है, यहाँ पर विच्छेदात्मक स्थिति दिखती है, वो आपके लिए खतरनाक स्थिति में रहेगा। अलगाव की संभावनाएं बनती हैं, एक दूसरे को समझने में दिक्कत आएगी, परेशानियां बढ़ सकती हैं, सोच समझकर फैसला लेना होगा। आंतरिक कलह की शिकार हो सकते हैं, संतान को लेकर के भी कुछ तनाव, कुछ परेशानी बढ़ सकती है। लव लाइफ, यहाँ पर मामला आपके हाथ में है, हर प्रकार से शुभ सोचेंगे, शुभ करेंगे, शुभ पाएंगे। संतान संबंधी जो दिक्कत वहाँ पे थी, यहाँ पर प्रेमिका संबंधी दिक्कत थोड़ी ना आएगी। खूब अच्छे से एक दूसरे को समझ करके प्रेमी प्रेमिका वैवाहिक स्थिति तक जा सकते हैं और विवाह के लिए प्रस्ताव रख सकते हैं। मई, अगस्त, अक्टूबर, जनवरी दो हज़ार बाईस। ठीक। स्वास्थ्य, लूज मोशंस पूरे साल, डाइजेशन प्रॉब्लम पूरे साल, किडनी की दिक्कत, आंख और आंत की दिक्कत हो सकती है, माइग्रेन, कमर में दर्द और घुटना परेशान करेगा। उपाय क्या करना चाहिए, प्रयोग क्या करना चाहिए, अब हम आपको उपाय प्रयोग बता देते हैं जिसे करके आपको शुभता मिलेगी। दो बच्चों की शिक्षा में मदद और तीन बरगद के पेड़ पौधे बरगद के किसी पब्लिक प्लेस पर लगाना शुभ होगा। एक ये हो गया। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए दो लोगों की शिक्षा में मदद करके तीन कन्याओं की शादी में मदद कर देना होगा। बस इतना करिए। बहुत बहुत आभार, प्यार, दुलार आप सबको। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने उन मित्रों के साथ जो भी बारह फरवरी को पैदा हुए हैं या जिनकी शादियां बारह फरवरी को हुई हैं। हम आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। अनुमति दीजिएगा, कल फिर आएंगे नए विषय के साथ। तब तक के लिए राम राम, श्री राधे।